जय हिंद दोस्तों, अपने SCIENCE NCERT सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं और class6 के चैप्टर 12 और 13 को समझते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो चैप्टर 12 है वो है इलेक्ट्रिसिटी एंड Circuits. इसमें पहले पॉइंट को जो हम समझेंगे वो है इलेक्ट्रिक सेल। तो देखो, जो हम लोग इलेक्ट्रिक सेल नॉर्मली यूज़ करते हैं, आपके रिमोट में हो गया, टॉर्च में हो गया या रेडियो वगैरह में यूज़ करते हैं, ठीक है ना, वही इलेक्ट्रिक सेल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो उसमें आपने एक पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट देखा होगा, उसको क्या बोलते हैं, positive terminal and negative terminal. जो आपका मेटल डिस्क वाला पोर्शन होता है, जो चिपटा वाला पोर्शन होता है, वहाँ पे आपका नेगेटिव टर्मिनल प्रेजेंट होता है, और जहाँ पे उभरा वाला पोर्शन यानी कि मेटल कैप होता है, वहाँ पे आपका पॉजिटिव टर्मिनल होता है। ओके, इलेक्ट्रिक सेल जो होता है वो आपका एक एनर्जी का सोर्स होता है। ओके, जो एनर्जी यानी कि एक केमिकल एनर्जी है, और केमिकल एनर्जी किस में चेंज होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है कि इलेक्ट्रिक बल्ब क्या होता है। आपको इमेज में दिख रहा होगा, है ना। तो देखो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन आपको याद दो चीज़ें रखनी है। क्या कि इसमें दो टर्मिनल्स होते हैं, किसमें, बल्ब में, और एक फिलामेंट होता है। फिलामेंट किस चीज़ का बना होता है, टंगस्टन का बना होता है। ओके, और बाकी चीज़ें जैसे कि गैस हो गया, ग्ला-, ग्लास हो गया, वायर्स हो गए, ये सारी चीज़ें भी हैं, बट अभी के लिए आप दो चीज़ें याद रखो। ओके, नेक्स्ट समझते हैं कि इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है। देखो इलेक्ट्रिक सर्किट अगर आसानी से समझो तो एक पाथ होता है, एक रास्ता होता है। किस चीज़ का रास्ता होता है, इलेक्ट्रिक करंट का रास्ता होता है। इलेक्ट्रिक करंट इसी के थ्रू आगे बढ़ता है, ठीक है। अगर इलेक्ट्रिक सर्किट नहीं होगा तो इलेक्ट्रिक करंट आगे नहीं बढ़ पाएगा। देखो यहाँ पे एक इमेज से आपको समझ में आ रहा होगा कि बल्ब जल रहा है यानी कि इलेक्ट्रिक करंट उ-, उस तक जा रहा है। तो इलेक्ट्रिक करंट कैसे जा रहा है, उसको कोई तो रास्ता चाहिए होगा ना। तो इलेक्ट्रिक सर्किट उसको एक रास्ता प्रोवाइड करता है जिससे कि इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो हो पाता है और वो, अ, क्या करता है, करंट को पास करता है आराम से। ओके, बस इसका यही काम होता है इलेक्ट्रिक सर्किट का। अब मेन आप यहाँ पे देख लो इमेज में, तो यहाँ पे आपको छः इमेजेस दिख रहे हैं, है ना। जो यहाँ पे दो इमेज है वहाँ पे बल्ब आसानी से जल रही है, यानी कि यहाँ पे आपका इलेक्ट्रिक सर्किट जो है वो कंप्लीट है, खुला हुआ नहीं है, बंद है। ये भी याद रखना कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट हमेशा क्लोज्ड होगा तो ही आपका सर्किट कंप्लीट कहलाता है, यानी कि करंट पास हो जाता है। अगर खुला हुआ है, कहीं से ओपन हो गया, तो आपका जो है करंट पास नहीं हो सकता, वहीं पे टूट जाएगा, यानी कि करंट वहीं पे रुक जाएगा, ठीक है। तो दो ही जगह पे आपका क्या है, सर्किट कंप्लीट है, यानी कि करंट आसानी से पास कर पा रहा है। ओके, नेक्स्ट समझते हैं कि इलेक्ट्रिक स्विच क्या होता है। देखो इलेक्ट्रिक स्विच एक डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिक सर्किट को कंप्लीट करता है, ठीक है। देखो एक फिगर में आपको समझ में आ रहा होगा कि एक पिन रखा गया है जो कि वायर से टच नहीं है। जब टच नहीं है तो आपका इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं हो पा रहा है, यानी कि उसको पाथ रास्ता नहीं मिल पा रहा है, है ना, वहीं पे रुक जा रहा है करंट, इसीलिए बल्ब नहीं जल पा रहा है।
नेक्स्ट वाले फिगर में पिन को वायर से जोड़ दिया गया है तो ये पास हो पा रहा है। अब देखो पिन क्या है, ये पिन एक कंडक्टर है। कंडक्टर क्या होता है, जिससे कि करंट पास हो सके, तो करंट इससे पास हो पा रहा है इसलिए आपका बल्ब जल जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पे पिन किस चीज़ का काम कर रहा है, स्विच का काम कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लो, जब स्विच ऑन है, यानी कि स्विच ऑन होने का मतलब आपका जो सर्किट है वो क्लोज्ड है, क्लोज्ड है तभी आपका बल्ब जल रहा है। स्विच ऑफ हो जाएगा यानी कि सर्किट जो है वो ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा, कंप्लीट नहीं हो पाएगा, तो आपका बल्ब जो है वो बंद हो जाता है। ओके, नेक्स्ट चीज़ समझते हैं कंडक्टर और इंसुलेटर क्या होता है। देखो कंडक्टर क्या होता है कि जिस भी चीज़ से कोई भी अगर मटेरियल है उससे आपका इलेक्ट्रिक करंट आसानी से पास हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंडक्टर। अभी हमने पीछे समझा, कोई भी मेटल्स हो गया, एल्युमिनियम, स्टील, कॉपर, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, आपके कंडक्टर कहलाती हैं, ठीक। आप वायर्स में देखते हो कि उसके ऊपर की लेयरिंग जो होती है वो प्लास्टिक की होती है। प्लास्टिक क्या हो गया यहाँ पे, इंसुलेटर हो जाता है। इंसुलेटर क्या होता है, जिससे कि आपकी इलेक्ट्रिसिटी आसानी से पास न हो पाए, जैसे कि plastic, rubber, glass, wood, cloth, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, इंसुलेटर्स होती हैं। ओके, नेक्स्ट समझते हैं, आपका नेक्स्ट चैप्टर है fun with magnets. Twelve chapter आपका खत्म हो चुका है, होप आपको वो चीज़ें समझ में आई होंगी। अब फन विथ magnets में देखते हैं, सबसे पहले मैग्नेटाइट एक नेचुरल मैग्नेट होता है। इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है, ये मैं आपको बता देती हूँ। एक मैग्नीज नाम का बंदा होता है, वो क्या होता है कि एक शेफर्ड होता है, यानी कि गडेरिया होता है, वो अपने भेड़ बकरियों को क्या चरने के लिए ले जाता है। उसके हाथों में एक डंडा होता है जिसके एक पोर्शन पे आयरन का कुछ लगा होता है, यानी कि आयरन का पोर्शन होता है, जो कि पत्थर पे मारता है तो उस पत्थर पे उसका डंडा जो होता है वो चिपक जाता है, ठीक। अब चिपकता है तो वो भी परेशान, ऐसा क्यों होता है? तो जो पत्थर होता है यानी कि रॉक जो होता है वो एक्चुअल में एक तरह का मैग्नेट होता है, नेचुरल मैग्नेट होता है। उस मैग्नेट को ही एक नेचुरल मैग्नेट बोला जाता है। ओके, उसका नाम क्या दिया गया, मैग्नेटाइट दिया गया, इसी बंदे के नाम पे दे दिया गया। इस बंदे का नाम क्या था, मैग्नीज इसका नाम था, तो पत्थर का भी नाम दे दिया गया मैग्नेटाइट। तो नेचर ने प्रोवाइड किया तो ये क्या कहलाता है, नेचुरल मैग्नेट कहलाता है। मैग्नेटाइट एक नेचुरल मैग्नेट कहलाता है, आपको ये पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट समझ लेते हैं कि आपका शेप्स ऑफ magnets कैसे कैसे शेप्स होते हैं। आपको इमेज में दिख रहा होगा कई तरह के शेप्स हैं, है ना। यू शेप्ड हो गया, हॉर्सशू मैग्नेट हो गया, cylindrical magnet, ring magnet, bar magnet, circular magnet. तो ये सारे नाम और इनके शेप्स आपके दिमाग में होने चाहिए। ओके, नेक्स्ट समझते हैं कि magnetic and non magnetic materials क्या होता है। तो सिंपल समझो, मैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है, वो मटेरियल्स जिनमें आपके magnets यानी कि magnets में ये मटेरियल क्या हो सके, चिपक सके, अट्रैक्ट हो सके, तो उनको क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलेंगे। नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होते हैं, ऑब्वियसली इसका उल्टा हो जाएगा, यानी कि जो मटेरियल्स मैग्नेट में अट्रैक्ट ना हो पाए उनको नॉन मैग्नेटिक मटेरियल बोलेंगे। ठीक है, आपको इमेज में भी समझ में आ रहा होगा, है ना, कि मैग्नेटिक, आप सिंपल अगर कोई मैग्नेट रखते हो, जो भी सबस्टेंस उसमें चिपकता जाए वो मैग्नेटिक कहलाएगा, जो ना चिपके वो नॉन मैग्नेटिक कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट समझते हैं अट्रैक्शन एंड रिपल्शन क्या होता है? यहाँ पे आपको इमेज दिख रहा होगा, आपको एस एन एस एन दिख रहा है ना, ये क्या है? एस और एन यानी कि साउथ एंड नॉर्थ पोल होते हैं, ठीक है। एंड पे जो प्रेजेंट है वो मैग्नेट का पोल कहलाता है, ठीक है। आपने एक चीज़ और ध्यान दी होगी, मैग्नेट का जो पोल होता है उसका मैग्नेटिक पावर ज़्यादा होता है, मिडिल वाले के अपेक्षा उसके पोल्स पे मैग्नेटिक पावर उसकी ज़्यादा होती है। आप अगर आयरन नेल्स को रख देते हो, खूब सारे आयरन नेल्स, और वहाँ पे मैग्नेट ले जाते हो तो आपके जो पोल्स होते हैं वहाँ पे ज़्यादा चिपकते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो मैग्नेटिक पावर है वो ज़्यादा होती है, ठीक। तो ये चीज़ भी आपको अपने दिमाग में रखना है। अब आ जाते हैं अट्रैक्शन और रिपल्शन पे। तो देखो जो अपोजिट वाला पोल्स होते हैं वो आसानी से अट्रैक्ट हो जाते हैं और जो सेम पोल्स होते हैं वो रिपेल होते हैं। फर्स्ट में आपको दिख रहा है नॉर्थ और साउथ यानी कि अपोजिट है तो अट्रैक्ट हो रहे हैं, और दो में नॉर्थ नॉर्थ रिपेल हो रहे हैं, साउथ साउथ रिपेल यानी कि दूर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी है। नेक्स्ट समझते हैं कि फाइंडिंग डायरेक्शन। अब हम लोग magnets के हेल्प से डायरेक्शन को कैसे फाइंड कर पाते हैं। तो देखो आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हो एक बार मैग्नेट है, ठीक। तो आप बार मैग्नेट को कहीं हैंग करते हो, लटकाते हो और उसको कितनी बार भी घुमाओ, अंत में वो क्या होता है, हमेशा साउथ नॉर्थ डायरेक्शन में ही रुकता है, ओके। तो इससे हमें क्या पता चलेगा, नॉर्थ और साउथ का एक डायरेक्शन पता चलेगा, कभी ईस्ट या वेस्ट में नहीं रुकेगा, ठीक है, इसी डायरेक्शन में रुकेगा। तो आप इसके हेल्प से डायरेक्शन फाइंड कर सकते हो, या फिर जैसे जैसे एडवांसमेंट बढ़ रहा है, या फिर आपके फ़ोन में भी इस तरह का कंपास आपको दिखता होगा, इससे भी आपको क्या पता चलेगा, डायरेक्शन का पता चलेगा। इसका जो निडल है वो हमेशा डिफ्लेक्ट करता है और लास्ट में रुकता कहाँ पे है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही रुकता है, ठीक है। तो आप नॉर्मली इससे भी डायरेक्शन को फाइंड कर सकते हो। इसके निडल को भी एक पेंट किया जाता है ताकि आपका नॉर्थ और साउथ में भी कोई कंफ्यूजन ना रहे। नेक्स्ट समझते हैं कि कुछ क्वेश्चंस को समझ लेते हैं कि आपके जो magnets होते हैं उनको अगर आप हैमर से पीटते हो, हथौड़े से पीटते हो या हाइट से गिराते हो या हीट करते हो तो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी घटती है। तो ऐसा काम मत करना, और ऐसा करोगे तो क्या होगा, उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी घटेगी और उस तरह से पहले की तरह वो अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा चीज़ों को, ठीक है। नेक्स्ट समझते हैं कि हम लोग magnets को स्टोर कैसे करते हैं। जैसे कि अगर आपको बार मैग्नेट को स्टोर करना है तो उसके बीच में वुडन ब्लॉक लगा दो और उसके एंड्स पे क्या कर दो, आयरन का प्लेट्स लगा दो, ठीक है। तो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी में कोई दिक्कत नहीं आएगी और वो हमेशा अच्छा रहेगा। या फिर आपका यू शेप का मैग्नेट होता है, हॉर्सशू मैग्नेट होता है, तो उसके एंड पे क्या करो कि आयरन का प्लेट्स लगा दो, तो भी उसके जो प्रॉपर्टी है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो देखो आपका जो यहाँ पे दो चैप्टर्स हैं, ट्वेल्व और थर्टीन कंप्लीट होता है। मैंने आपको सारी चीज़ें इसमें कवर कर दी हैं, तो उसकी टेंशन मत लेना कि कुछ चीज़ें छूटी हैं, कोई चीज़ नहीं छूटी है, कंप्लीट हो गई। एक और theory वीडियो आएगी और आपका ये सेशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि class6 का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इससे रिलेटेड एक आपका practice वीडियो आएगा, उसको भी देख लेना ताकि आपको ये पता चल जाए कि कितनी चीज़ें आपको समझ आई हैं। ठीक, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you so much.